Welcome to study ahead learning point दोस्तो आज हम puzzle type के questions या missing number type के questions का discussion करने वाले हैं और सीखने वाले हैं कि इस type के questions को एक्जाम में जल्दी से जल्दी किस तरीके से solve किया जा सकता है तो friends इस में इस type के questions में एक pattern दिया हुआ होता है और उस pattern को आपको identify करना होता है कि किस हिसाब से numbers arrange किये हुए हैं और एक missing number को आपको find out करना होता है तो देखिए दोस्तों सुरुवात करते हैं चलिए question number 1 से दोस्तों इस question में आप देखिए यहां पे 8, 3, 21 जो आपके square type के questions या इस type के rectangle type के matrix में question दिये होते हैं उन में आपको एक number के साथ 2 number का relationship देखना होता है एक तो आप horizontally check कीजिए एक vertically check कीजिए तो दोस्तों आपको नजर आ रहा है यहां पे 12 है नीचे यहां पे 2 है तो इस type से एक बड़ा number नहीं आ रहा है यहां भी एक छोटा है एक बड़ा है तो इसका मतलब इदर से pattern बनना मुस्किल है आप identify कीजिए इस तरफ यहां 21, 25 तो इक बड़ा number दोनों में आ रहा है तो इसका मतलब इन दोनों को मैं minus कर देता हूं तो number आ जाता है 21 तो ऐसे ही देखी दोस्तों इसमें भी यही pattern हो रहा है 6 multiplied by 5 6, 35 और 30 में से यह बीच वाला number आप minus कर दीजिए 5 तो यह आ गया 25 तो ऐसे ही दोस्तों इसमें pattern आपको पता लग गया आप 12 गुणा 24 और यह बीच वाला number 2 minus कर दीजिए तो 24 में से दो गए तो आपके 22 तो 22 is the correct answer of this puzzle इसी तरीके से दोस्तों second question देखिए second question में आपको देखिए बड़ा number कि साइड में नजर आ रहा है bottom में नजर आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि यह जो बाकी के number से इनका connections या इनका कुछ relationship होके यह number आएगा तो आपको easily identify करके इस तरीके से देखना है कि बड़ा number कि साइड में आ रहा है तो आपको 90% cases में इसका hint मिल जाएगा दोस्तों तो देखिए किस तरीके से यह pattern repeat हो रहा है तो अगर मैं देखिए चार तीब 12 और 12 पांच 17 होता आप देखिए मैं 5 और 4 इन दोनों को multiply करता हूं तो 5 चुक 20 यह multiply हो गया और यह plus हो गया तो 23 आ गया correct है ऐसे ही इसमें देखिए दोस्तो 5 और 3 इन दोनों को multiply कीजिए कितना जाएगा 15 और 15 में से जब आप minus 4 करेंगे बीच वाला number sorry plus करोगे क्योंकि plus वाला pattern यूज कर रह ही है दोस्तों यह pattern सही है इसी pattern को यह repeat कीजिए 6 को 3 से multiply करेंगे आप 18 आएगा और 18 को 2 में add कर दीजिए तो 18 प्लस 2 20 तो 20 इसका correct answer है इस puzzle का C option is the correct answer इसी तरीके से दोस्तों next puzzle देखिए question number 3 pattern identify करने की कोशिश कीजिए आप तो friends इसमें क्या नजर आया आपको आप देख रहे हो यह भी आप identify कर पा रहे हो कि इसमें जो ज्यादतर जो number दिये हुए है दोस्तों वो perfect square है किसी ना किसी संख्या के perfect square है जैसे 9 है वो 3 का square है तो यह चीज़ा आपको identify करने की जरूबत है 4 है जैसे 2 का square है और 1 है 1 का square होता है यहाँ पर देखिए 6 का square 36 4 का square 16 और 3 का square 9 और यहाँ पर 5 का square 3 का square 2 का square तो दोस्तों नीचे जो number आ रहे है वो इसे किस तरीके से आप relation निकाल सकते होते हैं कि 3 plus 2 plus 1 3 plus 2 plus 1 कितना हो गया 6 जो भी square जिस संख्या के square है उनको add किया है 6 4 10 हो गया और 10 और 3 13 तो यह संख्या आ गई ऐसे इसमें यह pattern आ जाएगा दोस्तों 5 plus 3 plus 2 5 और 3 8 और 2 10 10 इसका correct answer 10 आपका correct answer है इस question में देखिए यह वाला जो question है question number 4 question number 4 इस type के questions भी आपके exam में puzzles में पूछे जाते हैं तो देखिए किस तरीके से solve करेंगे दोस्तों इन questions में आप बीच वाला number देखिए यहां पे 99 है यहां 114 है और आपको पूछा है कि यहां पे क्या number आएगा इस ब्लॉक में क्या number आएगा तो बीच वाले number है वो जो आसपड़ोस में इसके number आ रहे है चार उनसे सबसे काफी बड़ा है तो इसका मतलब यह है कि अगर इनको आप आपस में जोड़ोगे तो नहीं हो सकता इसका मतलब इन संख्याओं में या तो कुछ individual संख्या multiply होगी या फिर इनका square होके add हो रहा होगा तो देख लेते हैं देखिए 5 का square कितना होता है 25, 49, 16 और 9 तो जब आप add करेंगे दोस्तों क्या आएगा 9 और 5, 14 और 6, 20 और 9, 20 और 9 होगया 29, 20 और 9, 29 तो 2 कहरी होगया 2, 2, 4, 4, 4, 4, 8, 9 बिलकुल correct आया है 99 इसका मतलब यह pattern इसमें भी चेक कर लेते हैं देखिए 77, 49, 6, 36, 5 का square होता है 25 और 2 का square होता है 4 तो दोस्तों add करके देखिए 49, 36, 25 और 4, 9, 6, 15, 20 और 4, 24, 24, 24, 6, 9, 11 तो बिलकुल correct आ रहा है दोस्तों यह pattern यहाँ पर repeat हो रहा है इसका मतलब 3, 3, 3 का square 9 और 9 का square 81, 5 का square 25, 7 का square 49 add कर लिजी दोस्तों 9, 81, 25 और 49 कितना होगे दोस्तों 9 और 1, 10 और 5, 15 और 15 और 9 होगे आपका 24 और 2 कहरी होगे 8, 2, 10 और 2, 12, 12, 12 और 4, 16, 164 इसका answer आजाएगा दोस्तों और 164 B option is the correct answer तो इस type से आप pattern को पहँचान सकते हो दोस्तों हमारी trick आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को subscribe करते जाएं दोस्तों वीडियो को like करते जाएं next question देखिए दोस्तो question number 5 एक triangular form में series दी हुई है और यहां पर पूछा गया है क्या number आएगा तो इस type के questions में भी आप देख रहे हो बीच वाला number है वो बड़ा है दोस्तों लेकिन ज्यादा बड़ा भी नहीं है और बाहर वाले हैं वो number क्या है छोटे हैं तो आप multiply करोगे त उनसे तो छोटा ही आएगा इसका मतलब देखिए आठ साथ 56 हो रहा है चपन तो ज्यादा ही हो रहा है इसका मतलब कुछ संख्या से divide भी होके यह number आ सकता है या minus होके यह number आ सकता है तो आप चेक कर लीजिए सबसे पहले अपन बात करते हैं साथ गुणा आठ गुणा पाँच तो यह हो रहा है दोस्तो आठ साथ 56 गुणा पाँच तो 56 गुणा पाँच करोगे आप तो क्या आएगा पाँचीन तीस और पाँच मंजे पत्चीस और तीन अठथाईस 280 आ रहा है दोस्तो 280 से हम 14 लाने की ट्राई करें तो कितना डिवाइट करना पड़ेगा 20 से डिवाइट करना पड़ेगा और यह आजाएगा 14 चलिए इसमें भी चेक कर लेते हैं क्या यह पैटर्न रिपीट हो रहा है हमने किया था भाहर की संख्याओं को मल्टिप्लाई और डिवाइट किया 20 से चेक कर लीजिए पांच चोकव 20, 4 दुनी 8, 6 दुनी बार है बिलकुल करेक्ट आ गया दोस्तों ऐसे ही आप इसमें कर दीजिए 1 इंटू 10 इंटू 2 डिवाइट वाइट 20 और देखिए option भी आप चेक करते जाओ option में numbers हैं वो इन से काफी छोटे हैं तो इसका मतलब divide होगा तो 2 से कटकर 1 आ गया दोस्तों तो इसका answer आ गया 1 तो इस टाइप से आप identify कर सकते हो कुछ तो इस ट्रिक्स आप माइंड में भी रखिए कि किस तरीके से हमको number को identify करना है तो next question देखिए question number 6 दोस्तो question number 6 में क्या दिया है circles दिये उन circles में देखिए बहुत अच्छा question है इस question को किस तरीके से आप solve कर सकते हो इसमें जो option दिये हो है बड़े options है और किस तरीके से इसमें pattern repeat हो रहा है आपको identify करना पड़ेगा तो दोस्तों अगर आपने इसको identify कर लिया तो इसका मतलब puzzles का questions आप नहीं छोड़किया होगे exam में तो देखिए इसमें किस तरीके से solve किया गया है अब देखिए साथ और चार ग्यारा इस तरीके से pattern भी नहीं आ रहा है कि चार से साथ आ जाए तो कैसे आ सकता है चार से साथ देखिए multiply करके देखिए किसी संख्या से माली जी यह चार की बात क आ रहे है यहां पर और साथ लाना है मेरे को तो साथ कैसे ला सकता हूं कैसे आ सकता है इसमें 4 प्लस 3 से भी आ सकता है लेकिन 7 प्लस 3 होगा तो फिर इदर पैटन नहीं बन रहा है तो इसका मतलब आप मालीजिए मैंने multiply कर दिया इसको 2 से तो चार दूने 8 और 8 में से एक मा यह माल लेते हैं कि यह पैटन रिपीट हो रहा है अब साथ से नेक्स्ट डिजिट क्या आएगा साथ में अगर मैं 2 से multiply करता हूं साथ को तो 14 होता है दोस्तों और 14 में से माइनस 1 करता हूं तो बिलकुल हां 13 आ रहा है तो 13 नमबर क्या है यह तो इसका मतलब पैटन यहां स से यह चलता जा रहा है 25 आ गया 25 को जब मैं 2 से multiply करता हूं 50 होता है उसमें से माइनस 1 करता हूं दोस्तों 50 में से माइनस बिलकुल 49 आ गया और सो में से 2 माइनस करती जिए तो 98 और 98 में से माइनस 1 करेंगे तो क्या जाएगा आंसर 97 तो दोस्तों इस तरीके से आप कुश्चन को सॉल्व कर सकते हो यह आंसर आ गया आपका 97 97 यहां पर बहुत ही अच्छा कुश्चन था दोस्तों आपको थोड़ा सा दिमाग लागा ना था इसमें next question देखिए कि question number 7 कि इस question में देखिए identify कीजिए किस तरीकी से देखी दोस्तों यहांसे जो circular पार्ट होते हैं उनमें आपको चेक करना है कि ये नमबर भी आ रहा है कि ये नमबर बिल्कुल 4, 5, 20 क्या repeat हो रहा है नहीं हो रहा है 8, 24 ये गलत है पैटन आप देखिए 9 कैसे आ सकता है 5 प्लस 4 से आ सकता है उपरवाली नमबर को प्लस करके 5 प्लस 4 ठीक है 20 कैसे आ सकता है उपरवाली नमबर को मल्टिप्लाई करके 5 चको 20 क्या इसमें हो रहा है ये 8 और 3 3 और 8 कितना हो गया 11 बिल्कुल है और मल्टिप्लाई करेंगे तो 8 गुणा 3, 24 बिल्कुल पैटन पता लग गया दोस्तों आपको पैटन कि उपर वाले डिजिट को मल्टिप्लाई करके तो लेफ्ट वाला नमबर आ रहा है और प्लस करके राइट वाला नमबर आ रहा है तो आपको पूछा है ये लेफ्ट वाला नमबर तो दोनों डिजिट को आप मल्टिप्लाई कर दीजिए 9, 4, 36 तो 36 आंसर आजाएगा और 9 चार 13 परफेक्ट पैटर्न रिपीट हो रहा है इसका मतलब 36 is the correct answer तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हमने अच्छे अच्छे पजल वाले questions या missing number वाले questions जो की हर एक्जाम में आपके RRB की एक्जाम हो चाहिए वो SSC CGL की एक्जाम हो हर एक्जाम में आपको पूछे जाते हैं तो दोस्तो हमारा पढ़ाने का तरीका और इन questions को solve करने का तरीका आपको अच्छा लगा हो तो please subscribe करें हमारे चैनल को लीडियो को like करें thank you